इस वक्त की खबर आपको बता दें कि स्टेग गाईट ने विदेशी महमानों का डालिगेशन गुमाया पुरिस कर्मिव के साथ स्टेग का विडियो अब सोचल मीडिया पर तेजी के साथ वाइरल हो रहा है ताजमहल में स्टेग गाइडों की गतविधियों से प्रशासन बेखबर है पूर्व में भी डालीगेशन को स्टेग गाइड घुमा चुके है एक बर आपको फिर से बता दे के स्टेग गाइड ने वदेशी महमानों का डालीगेशन घुमा है पूर्व में स्टेग गाइड का वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है ताजमहल में स्टेग गाइडों की गतविधियों से प्रशासन बेखबर है अधिक जो अनकारिक ते जुटने अपने समधाता गोपाल शर्मा के साथ जी गोपाल आखे जो स्टेग गाइड है ये कहां से आए और पुलिस कर्मियों के साथ स्टेग गाइड का वीडियो वाइरल हो तो क्या पुलिस प्रशासन उसकी मिली भगत से जो स्टेग गाइड है वो डालीगेशन को ताजमहल गुमा रहे हैं आजल आपको बता दू कि जिस तरह से इस्टेग गाइड जो अगर ताजमहल की बात की जाए तो वहां पर जो इस्टेग आइड हैं उन्हें अनली बेसी पद्यातक हिंदुस्तानी परटा की गुमाने की अनुमती दी गई है अलाके इस तरह से अगर दिखा जा रहा है कि एक वीडियो वाइरल होला है जिसमें एक विदेशी मेहमानों का जो डेलिगेशन है उनके साथ एक पुलिस कर्मी भी मौजूद है तो वह साथ में वहां जो कह सकते हैं कि एस्टेग गाइड उनको घुमा रहे है का चल दाए त उसमें भी एक मामले सामने आया था कि एक इस्टे-गाइड है जो ईसमें उनको इस्टे-गाइड ने उनको गजिद कराया है तो इस तरह की जो लापर वाई है पूर्थ में भी देखी गई है है अलांकि कल से कल का ये वीडियो बताए जा रहा है क्योंकि आज सुबह से वायरल हो रहा है इस तरह से देखा जा रहा है कि जो कह सकते हैं कि जो परेटन पुलिस की जो अन्देखी यहां पर देखने को मिल रही है लगातार जो तासर अच्छा एसे की अरी पहमद लगातार उसके रखे हुए हैं लेकिन अगर बात की जाए तो जो कह सकते हैं कि परेटन पुलिस इस पर कोई ध्यान नहीं दे रही है लगाता रही है इस तरह से इस्ते गाइडों की जो गद्विदिया है उस पर ना तो परेटन पुलिस का कोई देखने को मिल रहा है ना एसाई कर्मचारी कह सकते हैं कि जब सुरच्छा कर्मी वहां पर आपको फिर से बताने कि स्टेग गाइड में विदेशी महमानों का डेलिगेशन घुमाया पुलिस कर्मियों के साथ स्टेग गाइड का विडियो आज सुबह से तेजी के साथ सोशल मेडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है ताजमहल में स्टे गाइडों की गतविधियों से प्रशासन बेखबर नज़र आ रहा है पूरुनाभी डालिगेशन को स्टे गाइड ताजमहल को घुमा चुके हैं लेकिन अभी तक इसके खिलाफ कोई कारवाही नहीं की गई है